हरी धनिया से कैसे जाने गर में 201% लड़का होगा या लड़की नमस्कार दोस्तों आप लोग को मेरा चेनल प्रेग्नेंसी मोगी स्वागत है दोस्तों आज हम इस प्रेग्नेंसी वीडियो में जानेंगे कि हरे धनिया से हम कैसे जान सकते हैं कि घर में पलने वाला शिशू एक लड़का होगा या लड़की उसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे ठीक है दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारे चनल में नए हो तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करके उसके सामने जो नोटिफिकेशन क बेल है वो प्रेस करके और करके रख दिजिएगा ताकि मैं आगे ऐसे प्रिग्नेसी टिफिस लाओ तो आपको पहले ही नोटिफिकेशन मेल जाए और दोस्तों अगर आप लोगो को मेरे वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिएगा साथ में दोस्तों के साथ शेर क दोस्तों क्या होता है जब एक महिला गर्भवती होती है तो उन गर्भवती महिला को जानने की जिक्यासा रेती है कि उनके गर्मे पलने वाला शीशु कौन है लड़का है या लड़की या फिर उनके गर्भवालों को भी जानने की जिक्यासा रेती है कि गर्भवती महिला के गर्मे पलने वाला शिशू कौन है लड़का है या लड़की इसके लिए वो लोग बहुत सारे उपाई करते रहते हैं या फिर लक्षन के दारा जानना चाते हैं कि एक गर्भवती महीला के गर्मे पलने वाला शिशू कौन है लड़का है या लड़की और दोस्तों जब एक म और मानेसिक रूप से भी पड़ेशान रहती है और दोस्तों इतने में मैं कह देती हूँ कि मेरा चेनल कोई लिंग भेद भाब को सपोर्ट नहीं करता है मेरा वीडियो बनाने को उद्धिश यही है कि जो गर्भावस्ता को सान करने के लिए मेरा वीडियो बनाती हूँ बाकी मेरा कोई उद्धिश नहीं है और दोस्तों कोई भी लक्षन देखिये 100% से ठीक नहीं होता है आप लोग 80% या 90% ही केस कर सकते हैं और दोस्तों गर्भावस्ता के दोरान एक गर्भावती महिला के सरीर में होर्मोंस के बहुत उतार चड़ाव होते हैं जिसके वज़े एक गर्भावती महिला को बहुत चीजों से स्मेल आती है या फिर गर्भावती महिला को उसका स्मेल पसंद नहीं होता है उनमें से एक ह रिखअब अएंद स्विए हारीधनिया के ढूरान अगर एक हराववती महीला को जो हरी धनिया है उसका पसंदनी आता है इसके विश्षी महीला है को उल्टी के समीश साथ हो जाती है तो जान लिजीगा कि और लड़का होने का ही संकेत है और रड़का है का ही संकित माना जा सकता है ठीक है तो दोस्तों यही था हरिये धनिये से हम के से जान सकते ही कि गर में लड़का होगा या लड़की उसका बारे में दोस्तों अगर आप लोगो मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और कॉमेंट करके बताईएग ठीक है तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही कल में आप लोग के लिए ऐसे और हेल्दी प्रेग्नेंसी उपर वीडियो लेके आऊंगे तब तक के लिए धेनवाद